Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की बहुत ही इजी पैटर्न की डिजाइन लेके आई हूँ। बहुत ही जल्दी बन जाती है ये डिजाइन। इस डिजाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। बच्चों के, बड़ों के, Cardigan, Jacket, Sweater, जिसमें भी आप चाहें इस डिजाइन को बना सकती हैं। ये है इस डिजाइन की राइट साइड, देखिए, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। ये डिजाइन बनाना बहुत ही आसान है। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल फंदे चाहिए प्लस थ्री, हमारी ये डिजाइन सेट हो जाएगी। तो इस डिजाइन को जब भी आप बनाइए four plus four plus four करते हुए लास्ट में थ्री एक्स्ट्रा रखिए, तीन फंदे एक्स्ट्रा, हमारी ये डिजाइन सेट हो जाएगी। तो चलिए इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। छह सलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो देखिए, इस पैटर्न को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने four plus four plus four करते हुए प्लस थ्री कर लिया। टोटल नाइनटीन फंदे मैंने रखे हैं। पहली सिलाई राइट साइड से स्टार्ट करेंगे बनाना। पहली सिलाई पूरा हम इसको उल्टा उल्टा बिन लेंगे, इस तरीके से पूरा उल्टा उल्टा। फर्स्ट रो राइट साइड पूरा उल्टा उल्टा। किसी भी कलर में आप इसको बना सकती हैं, लाइट कलर, डार्क कलर, सभी में ये कलर बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए इस तरीके से ये हो गई इसकी first row. Wrong side second row पूरा सीधा सीधा, तो इसको हम पूरा सीधा सीधा बिन लेंगे। पहली सिलाई उल्टा उल्टा, दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से सीधा सीधा। हमारा पैटर्न जो है आप अपने किसी भी कलर में बना सकती हैं। जेंट्स Sweater हो, लेडीज Cardigan हो, जैकेट हो, बच्चों के Sweater में भी ये पैटर्न अच्छा लगेगा। तो ये देखिए, ये हो गई हमारी दूसरी सिलाई कंप्लीट। अब तीसरी सिलाई जो हम बनाएंगे, देखिए स्टार्टिंग से ये पहला फंदा, इसको आप स्किप कर लीजिए यानी उतार लीजिए। देखिए दो और ये तीन, तीन फंदे हमने उल्टे बीने, ऊन पीछे करेंगे। अब चौथे फंदे को हम सीधा बीनेंगे एक बार, ये फंदा हमने गिराना नहीं है। सिलाई पे ऐसे एक बार और फंदा लपेटेंगे और एक बार और बीनेंगे, यानी कि इस एक फंदे का हमने तीन फंदा कर लिया। इन्हीं चार फंदों को जो है हमारा पैटर्न रिपीट करते जाना है। तो ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन, ये हम उल्टा बीनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, ये फंदा हमने गिराया नहीं है, यान ओवर करेंगे और एक बार फिर से इसी में हम सीधा बीनेंगे और ये फंदा गिरा देंगे। तो यहाँ हो गया एक फंदे का तीन फंदा। एक बार फिर से यही रिपीट पैटर्न हमारा स्टार्ट होगा। एक, दो, तीन, उल्टा, ऊन पीछे। देखिए एक बार सीधा बिनेंगे, सलाई पे फंदा लपेटेंगे, एक बार फिर से सीधा बिनेंगे, एक फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदा उल्टा बिनेंगे। देखिए दो, ये तीन, चौथे फंदे को सीधा बिनेंगे, सिलाई पे फंदा ऐसे लपेट के एक फंदा और बनाएँगे और एक बार फिर से इसको हम सीधा बिन देंगे। अब लास्ट में जो तीन एक्स्ट्रा हमने रखा है देखिए इसको भी हम उल्टा बिन लेंगे। तो ये हो गई हमारी तीसरी सिलाई। अब चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से देखिए, ये तीन फंदे जो हैं इसको हम सीधा बीनेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे। और अब देखिए ये जो हमने तीन फंदा बनाया है एक फंदे का, तो ये पहला फंदा जो हमने बीना है इसको हम उतार लेंगे उल्टा बिना बुने हुए, ऊन पीछे करेंगे। और ये फंदा जो हमने सिलाई पे लपेट के जाली की तरह बनाया था इसको हम रॉन्ग साइड से सीधा बीनेंगे बीच वाले फंदे को, फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे और ये पहला फंदा जो हमने बीना था इसको उतार लेंगे बिना बुने। तो तीन फंदा हमने यहाँ पे सीधा बिना, इसके बाद के जो तीन फंदे थे एक को हमने उतारा, एक सीधा बिना और फिर एक उतार लिया। अब इन्हीं को फिर से रिपीट करते जाएँगे। ये जो छह फंदे हैं हमारे, तो देखिए एक, दो, तीन, इसको हमने सीधा बिन लिया। अब ऊन अपनी तरफ करेंगे। ये जो एक फंदे का तीन फंदा हमने बनाया था, तो पहला फंदा ऐसे उल्टा, जैसे हम उल्टी बिनाई करते हैं, इसको उतार लेंगे, ऊन पीछे करेंगे और ये वाला जो हमने सिलाई पे फंदा लपेटा था सिर्फ, उसको हम सीधा बीनेंगे। फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे, ये फंदा फिर से उतार लेंगे बिना बुने। अब ऊन पीछे करेंगे, ये जो तीन फंदे हमने उल्टे बीने थे इसको हम सीधा बिन लेंगे। तो एक, दो, तीन, ऊन अपनी तरफ, ये फंदा देखिए बिना बुने उतार लिया, ऊन पीछे करेंगे। बीच वाला फंदा जो हमने जाली की तरफ बढ़ाया था, सिर्फ लपेट लिया था सिलाई पे, उसको हम बीनेंगे सिर्फ सीधा। ऊन अपनी तरफ, ये वाला फंदा फिर से बिना बुने उतार लेंगे, ऊन पीछे।
एक, दो, तीन, सीधा। फिर से ऊन अपनी तरफ़ करेंगे, ये फंदा बिना बिने उतार लेंगे पर्ल वाइज यानी उल्टा। ऊन पीछे करेंगे। बीच वाले फंदे को रॉन्ग साइड से देखिए, हम सीधा बीनेंगे। ऊन अपनी तरफ़ करेंगे, ये फंदा एक बार फिर से हम उतार लेंगे। ऊन पीछे, लास्ट के तीन फंदे सीधे। ये हो गई हमारी चौथी सलाई यानी कि फोर्थ रो। तो ये देखिए, ये इस तरीके से आया। अब पहला, ये पहला फंदा उतार के दूसरा फंदा हम ऐसे उल्टा बिन लेंगे। अभी तक हम तीन फंदा बिनते थे। अब देखिए, ये जो फंदा हमने उतार लिया था बिना बुने, ये जो एक उल्टा भी यहाँ बचा, इसके संग ये हम दो का एक कर देंगे सीधा, ऐसे। बीच वाले फंदे को उल्टा बिनेंगे जो हमने रॉन्ग साइड से सीधा बीना था, ऐसे। ऊन पीछे और ये फंदा ऐसे पलट के, ऐसे सलाई पे चढ़ा के दूसरा एक और उल्टा फंदा लेंगे, साथ में पीछे की तरफ़ इसको हम सीधा बिन देंगे। तो ये हो गया हमारा पैटर्न। अब देखिए, ऊन अपनी तरफ़ एक फंदा उल्टा बिनेंगे, ऊन पीछे। ये जो तीन फंदे हमारे उल्टे हैं, इस फंदों के संग कवर हो जा रहा है। तो ये पहला फंदा देखिए यहाँ पे सीधा, तो ये एक उल्टा फंदा और ये सीधा, इन दोनों को लेके ऐसे हम सीधा बिन देंगे। एक फंदा बीच का उल्टा, एक फंदे का जो हमने तीन फंदा किया था यहाँ पे हम इसको घटा देंगे तो हमारे सारे फंदे जितने थे उतने बराबर आ जाएँगे। अब इधर वाले फंदे को ऐसे उतारेंगे और पलट के सलाई पे ऐसे चढ़ाएँगे। साथ में पीछे से एक और उल्टा वाला फंदा हम लेंगे और पीछे की तरफ़ इसको सीधा ऐसे बिन देंगे। अब देखिए, ये जो तीन फंदे उल्टे थे उसका बीच वाला फंदा उल्टा, ऊन पीछे कर लेंगे यहाँ पे। अब ये फंदा जो है हमने जो उतार रखा है इस फंदे को और ये एक उल्टे फंदे को ऐसे सीधा बिन देंगे। बीच वाले फंदे को उल्टा बीनेंगे, फिर ऊन पीछे, इस फंदे को ऐसे उतार के पलट के दूसरी सिलाई पे चढ़ाएँगे। पीछे से एक उल्टा फंदा, ये देखिए ये जो तीन उल्टे फंदे थे इसमें से ये पहला उल्टा फंदा ऐसे लेंगे, पीछे की तरफ़ इसको हम सीधा बिन देंगे। फिर एक उल्टा, ऊन पीछे, ये दो फंदे एक संग देखिए ऐसे सीधा, ऊन अपनी तरफ़, बीच वाला फंदा उल्टा, ऊन पीछे, अब ये फंदा ऐसे पलट के सीधा।
अब लास्ट में दो फंदा बचा, इसको हम उल्टा बिन देंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ स्टार्टिंग में भी दो उल्टा, लास्ट में भी दो उल्टा। अब रॉन्ग साइड से जो हमारी छठवीं सिलाई है, डिजाइन का जो पैटर्न है हमारा छह सिलाइयों का, तो ये देखिए दो सीधा बीनेंगे। इसके बाद देखिए सारे फंदे जो हैं, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से हमारा ये पैटर्न देखिए आएगा। एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा सीधा, उल्टा सीधा, उल्टा और लास्ट में दो फंदे सीधे। तो ये हो गई छह सिलाई हमारी कंप्लीट और यहाँ पे ये हमारा देखिए पैटर्न है। अब यहाँ से फिर हम अपनी पहली सिलाई रिपीट करेंगे। पहली सिलाई उल्टा उल्टा, दूसरी सिलाई सीधा सीधा, फिर तीसरी सिलाई में तीन फंदा उल्टा बीन के चौथे फंदे पे हम ये एक का तीन कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये पैटर्न बन के आएगा। तो ये पैटर्न बहुत ही इजी है, छह सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। मुझे उम्मीद है कि ये आपको जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये पैटर्न पसंद आता है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग, तब तक के लिए बाय।